उत्रखन राज्जे आपदा के लिहास से समवेदन शील राज्जे है राज्जे में पिछले 20 वर्षों में कई बार देवी आपदा आ चुकी है जिसमें हजारों लोगों की आकाल मिर्टियों हो चुकी है ऐसे में उत्रखन सरकार के लिए जब भी मांसून सीजन आता है एक बड़ी चुनोती सामने खड़ी हो जाती है मांसून सीजन को देखते हुए इस बार उत्रखन सरकार पहले से ही तैयारियों में जुट गई है क्योंकि हाली में चमूली में एक बड़ी आपदा आई जिसमें 60-70 लोगों की मौध हुई और स्यकड़ों लोग घर से बेगर हुए आपदा प्रवंदन एवंग, पुनर वास, मंत्री धन सिंग रावत, मांसून सीजन से पहले ही लगातार अधिकारेों के साथ बैठक कर रहे हैं और मांसून सीजन में ऐसे जगाओ पर जहां आपदा आने का खत्रा बना रहता है उनको चिनित कर उनके विस्थापन की कारेवाई करने के निदेश दे रहे हैं और अभी तक मैं चार समिक्षा बेठक के इसके करता हूँ तीन जिल्लों के भी मैं समिक्षा बेठक रहे हैं मैं यह गरंटी दे रहां परोगी को एक मैने में आपको आपदा प्रभुनन विभाग में बहुत गती दिखने को रहे हैं और कल मुख्यमंद्री जी ने हमारे विभागी समुक्षा की है और कल मैंने जो जो सुझाओ दिये मुख्यमंद्री जी को और भारत सरकार के में मैं मुख्यमंद्री जी का धन्यवाद दे रहा हूँ कि उन्हें उन सुझाओं पर मुझो लगाई हमें चाह रहे हैं कि एक सूस्थान आबदा का हमेरे राचे में करका हूँ यह हमने परियासे कर लोगों को जिला हेट पार्टर तक लाना या एपसर तक लाना या दिल्ली रैफर करना जब हम पे एर अंबूलेंस रहेंगे तभी हम इस काम को ज़ल्दी लापाएंगा तीसरा बड़ा काम हमें कर रहे हैं कि अपने राज्य के जितने भी शुद्याने और जितने हमारे डिग्री कॉलेज हैं, जितने हमारे उच्छे सिक्षा के केंद रहे हैं, यहाँ पे हम सेटिफिकेशन कोर्स भी चलाएंगे और एक एक्षिक भी से रखेंगे हम आवड़ा प कल अमने धाचे की बेठा कर दी है और अगली केमिन में इस विवाका धाचा बनके तयार हो जाएगा, मैं कह सकता हूं कि एक बहुत अच्छा धाचा हम इसका बनने वाले हैं, चौथा यह है कि जो हम एक लाख लोगों को आबदा परवनन का परशिखन देने वाले हैं, चाह कि आबदा बिरोधी पहले बनाते थे क्या बहुत बनाते हैं, जो हमारी सहली थी प्रवतिय चेत्र की, वो सहली के इतने भी राज मिस्त्रिय हैं, उनका भी हम परशिक्षन को करने वाले हैं, और उनको एक किट देने वाले हैं, वैसे हम मेला मंगल दोलों को भी योग मंगल जो हमारी थे उनकाटन सत्र में रहें विखिमादरीजे उसका उत्गाटन करेंगे और एक एक्सपर्ट लोगों को उसमें बनाएंगी, जो हमारी तपोवन की खटना हुगी, उसमें वेकल हमने दो टीमें वहाँ बिचीए, पहली टीम है भारत सरकारों से पहली पहली टीम तर थी में द्यिविग आबदा पाट काम कर देंगे हैं सब्सक्राइब करके इसका दिया सब्सक्राइब कने अहीं में दो भीन सब्सक्राइब हो प्रसे पुनके सुजाव भी ले जाएंगे और राज्य के भाद जैसे हमारा ओडिसा सैक्लोना है गुजरात कच्छ का आपदाई इनके भी अध्यान के लिए वे हम एक अध्यान दल बना रहे हैं कि वो दूसरे राज्य का भी अध्यान करके हैं और एक बड़ा काम हमापदा मेकर रह हैं जो कि गलेशरों पर अध्यान करेगी कि और भारत सरकार को राज्य सरकार को स्पीट पोड़ सकते हैं पुनरवास के सासाथ आपदा प्रभाबित इलाकों में आपदा से बचाओ के लिए लगातार कामकाज किया जा रहा है और ऐसी चगाओ पर इस्थाने लोगों को प् जा जा सके एक आचा यह है कि उसमें हमां सोना एक्सपर्ड लोगों को जो है न्यूक्तिया देने वागे जो मौसम विभागा होगा भुगर्भका होगा लग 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 उसमें हमने लगबग बासट लोगों की न्यूक्ति करने का परस्ता रुख है पुरे ढाचे और जिसमें पुरे के लिए हमने कहा है जब तक न्यातें परती लुक्ति पे भी लाया जा सकता है और समेधा पर लगाया जा सकता है यह तीनों ऑप्सन हम उसमें खुले रख रहे हैं क्योंकि जल्दी से जल्दी ताकि लोग आ जाए और इसमें आमार भूंगर विग्या जगह आधा मक पांट उटता है तो पैसा उतना नहीं मिलता या मनुश्री च्हती होने में पुटता पैसा नहीं इस पर क्या कुछ है देखें बहुत अच्छी वात अपने पही है अभी अभी बयास्ती गाओं हमारे राज जबे पुनरवास के लिए ए ग्रेट शेड़ने और टोटल 356 ग गाओं को पुनरवास कर चुके हैं और 18 गाओ पाइपलाइन में जिनको क्या हमां एक मेने यह दो मेने में पुनरवास कर दे हम एक मेंकान के लिए चाल लाग पर दे गौसाला के लिए 15-20 जार पर दे ऐसे उसके मानक हैं लेकिन हमने भारत सरकार को यह है कि प्रवती राच उत्रखन में देवी आबदा सरकार और प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनोती है ऐसे में बरसात और बरसात के बाद लोगों को खासी दिकतों का सामना करना पड़ता है इसलिए किसी तरह की आबदा से लोग प्रवावित हो इसके पहले ही प्रयास किये जा रहे हैं क्योंकि आबदा आने के बाद दोहरा नुकसान लोगों को उठाना पड़ता है एक तरफ तो लोग अपनी जिन्दगी के लिए जद्दो जहत करते हैं दूसरी तरफ सरकार के ल केंद्रित करना पड़ता है इसलिए बहुत जरूरी है कि आबदा जैसे हालात पैता ही ना हूँ